Hello everyone, welcome back. So अगर आपने अभी तक इसका फर्स्ट पार्ट नहीं दिखाया तो I suggest पहले आप उसे देख लीजिए। So let's begin the explanation. तो एक बच्ची शाओ वेई को देखते हैं। दरअसल वो भी ब्लाइंड है, जैसा कि हम पहले बता चुके हैं। और यहाँ पर अपनी क्लास में आती हुई देखती है तो क्लास में कोई भी नहीं होता। इसके बाद उसका रोना स्टार्ट हो जाता है। वो बहुत ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है कि मेरे सारे दोस्त एंड टीचर मुझे कहाँ छोड़कर चले गए। तो यहाँ पर जब वो यान सभी बच्चों का मेडिकल चेकअप करवा रही होती है तो यहाँ पर उसे पता चलता है कि शाओ वेई नहीं है। इसके बाद वो उसे लेने के लिए क्लास की तरफ भागती है। यहीं पर इतने में ही यान की एंट्री होती है। यहाँ पर वो शाओ को रोते हुए दिखता है तो उससे पूछता है कि तुम्हें क्या हुआ। इसका तो बता दी कि वो अकेली रह गई है, पता नहीं उसके सारे फ्रेंड्स वो कहाँ चले गए। इतने में ही वो यहाँ पर आती है और कहती है कि सॉरी, मैं इसे गलती से भूल गई थी, ये थोड़ा लेट आई ना इसलिए मैं उसे लेने नहीं आ पाई। इसके बाद वो कहती है कि अब वो उसे पक्का ले जाएगी। यहाँ पर शून्यान उसका हाथ पकड़े हुए था। इसके बाद वो वुयान से कहता है कि ध्यान से ले जाना। तो वो कहती है कि ट्रस्ट मी, मैं उसे ले जाऊंगी। उसके बाद मिस्टर सू वापस अपने ऑफिस में आते हैं तो यहाँ पर राइस बॉल का डब्बा भी, भी रखा हुआ था। इसके बाद वो सोचता है कि अगर उसे वुयान ने इतने प्यार से दिया हुआ है तो कोई बात नहीं, वो ले चलता है, एक गिफ्ट ही तो है, बस इससे वो ज़्यादा उसे अटैच थोड़ी हो रहा है। इसके बाद वो डब्बा लेकर वहाँ से जाने लगता है। रास्ते में ही उसे उसकी सेक्रेटरी मिल जाती है और कहती है कि पहली बार है कि तुमने किसी का गिफ्ट एक्सेप्ट किया है। रास्ते में जब वो जा रहा होता है तो यहाँ पर उसे वुयान भी देख लेती है और कहती है कि चलो भगवान की मेहरबानी से कम से कम उसने राइस बॉल एक्सेप्ट तो किए, नहीं क्या पता मुझे तो लग रहा था कि वहीं पर छोड़कर चला जाएगा, बट ही एक्सेप्टेड। इसके बाद वो देखती है कि एक लड़की उसे लेने के लिए आई है एंड भाई साहब एक नॉर्मल स्कूल टीचर होके एक बी एम डब्ल्यू में घूम रहे हैं। फिर वो कहती है कि स्कूल टीचर की सैलरी तो बहुत कम होती है, फिर ये भाई साहब एक बी एम डब्ल्यू में कैसे घूम सकते हैं। इसके बाद वो यहाँ पर बाकी स्टाफ से पूछती है तो सर उसे बताते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, दरअसल यहाँ के जो प्रिंसिपल है उनसे मिस्टर सू की काफ़ी अच्छी बनती है, इसलिए उन्होंने उनको एज ए टीचर रख लिया। इसके अलावा उन्हें कुछ भी नहीं पता कि मिस्टर सू कहाँ रहते हैं एंड बाय the way उनका एंड बाय the way उनकी लाइफस्टाइल कैसी है, उनसे उससे उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मिस्टर सू सभी से इतना ज़्यादा फ्रेंडली भी नहीं है कि सब उनसे कुछ बात पूछ सकें। आफ्टर that mister सू की जो सेक्रेटरी है वो राइस बॉल को खाती है और कहती है कि ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है। कि क्या इतने ज़्यादा टेस्टी है? वो कहती है कि कोई चीज़ अगर प्यार से बनाए हो टेस्टी तो होती है। यहाँ पर मिस्टर सू से बताते हैं कि ये राइस बॉल दरअसल वुयान के डैड ने बनाए हैं। तो वो कहती है कि ऑब्वियस है, मैंने कहा ही था जब कोई चीज़ प्यार से बनाई जाती है तो वो अच्छी बनती है। इसके बाद वो कहती है कि फैमिली भी कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तभी वो यहाँ पर मिस सूनियान की तरफ देखती है और कहती है कि I am sorry, मैंने क्या बोल दिया। तभी मिस्टर सू कहते हैं कि कोई बात नहीं, मैं इसे ज़्यादा माइंड करूँगा ही नहीं, बिकॉज़ अब मुझे फैमिली वगैरह इन सब की कोई फीलिंग आती नहीं है जब मैं इनके बारे में सुनता हूँ, तो कोई बात नहीं। लेकिन इसके बाद उसको राइस बॉल खाने का मन नहीं करता इसके, और वो उसी कटोरी दूर सरका देता है।
अगले दिन जब मिस्टर सू स्कूल पहुँचते हैं तो यहाँ पर ऑलरेडी वुयान प्रेजेंट रहती है। इसके बाद वो भागकर मिस्टर सू के पास आती है और कहती है कि आपने राइस बॉल खाए, कैसे लगे? तभी यहाँ पर मिस्टर सू कोई रिप्लाई नहीं देते। इसके बाद वो मिस्टर सू का अम्ब्रेला खींचने लगती है और कहती है कि मैं इसे रख देती हूँ ना। लेकिन मिस्टर सू कहाँ छुड़ने वाले थे। तभी वुयान कहती है कि मैं तीन तक गिनूंगी, अगर इन्होंने मुझे अम्ब्रेला नहीं दिया तो सच में मेरा गुस्सा सच में फूट पड़ेगा। इसके बाद वो तीन तक गिनती है, बट इससे पहले मिस्टर सू अम्ब्रेला छोड़ देते हैं और कहती है कि ये हुई ना बात। इसके बाद वो उसका अम्ब्रेला अपनी जगह पर रख देती है। इसके साथ साथ वो इस बात पर खुश भी होती है कि पहली बार मिस्टर सू ने उसकी बात मानी है। दरअसल वो हमेशा उसकी उसकी ऑफ़र की हुई हेल्प को एक्सेप्ट नहीं करते थे और वो कहते थे कि मैं अपना सारा काम खुद ही कर लूँगा, नो thanks. इसके बाद वो कहती है कि बंदे में थोड़ा थोड़ा चेंज तो आया है। इसके बाद वो एक पोएम को बहुत ही गलत टोन में पढ़ने लगती है। तभी मिस्टर सू से बताते हैं कि ये तुम गलत रीडिंग कर रही हो। तभी वो कहती है कि नहीं यही है। इसके बाद मिस्टर शू कहते हैं दरअसल उसकी फोर्थ लाइन में देखो, क्या तुमने वो सही पढ़ी है? तो वो कहती है कि आपको मतलब सारी चीज़ें इतनी अच्छे से याद है। तो वो कहता है कि मैंने ये पढ़ी थी तो मुझे याद कैसे नहीं होगी। तो वो कहती है कि उसे तो लगा था आपकी मेमोरी बहुत ख़राब है। इसके बाद वो यान घर जाती है और उसे आज कुछ चीज़ें कुछ बदली बदली लग रही थी। यहाँ पर वो ये जिनका लिखा हुआ जो नया गाना है उसे सुनती है और कहती है कि उसे ये सब सुना सुना क्यों लग रहा है। तो वो कहती है कि ओ माय गॉड, उसे उस दिन का याद आता है जब वो मिस्टर सू स्कूल में बैठकर पियानो बजा रहे थे और कहती है कि ये तो वही टोन है जो कि उस दिन मिस्टर सू बजा रहे थे, क्या वही ये जिन है? इसके बाद वो सारी चीज़ों को जोड़ना स्टार्ट करती है कि जब वो उसे फर्स्ट टाइम लिफ्ट में मिली थी तो उसी दिन ये जिनका इंटरव्यू हुआ था और इसके बाद वो उसके बाद एक लड़की उसे पिकअप करने आती है जो कि बी एम डब्ल्यू में आती है, मतलब वो रिच भी है। मतलब ये हो सकता है कि वो ये जिन है, लेकिन वो अभी श्योर नहीं होती और कहती है कि वो पक्का कर कर रहेगी। लेकिन वो इस बात सोच सोच कर खुश भी होती है। जिन हुआ तो मेरा सपना तो साकार हो गया ना, मैं उसे पसंद भी करती हूँ एंड वो मेरे साथ भी है, मैं पढ़ाती हूँ, मतलब ये कितना कोइंसिडेंस हुआ ना। आफ्टर that हम विहाओ को देखते हैं जो कि श्यान को देख रहा होता है, जो कि बॉय बैंड क्वाइट करके दरअसल एक रेस्टोरेंट में पार्ट टाइम जॉब करी होती है। उसे उसे देखकर बहुत बुरा लगता है कि उसकी वजह से उसने बैंड क्वाइट कर दिया एंड अब वो इतने हार्ड टाइम से गुजर रही है, थोड़ी अच्छी बात है। इसके बाद अब वो यान और मिस्टर शू को देखते हैं। यहाँ पर ये दोनों एक साथ स्कूल से बाहर निकलते हैं, लेकिन अभी तक मिस्टर शू को पिकअप करने के लिए उसकी सेक्रेटरी नहीं आई थी। इसके बाद वो गार्डन में उसका वेट करता है। इसके साथ साथ वो यान भी वहाँ से जाने का नाम नहीं लेती है और कहती है कि वो भी उसके साथ थोड़ा वेट तो कर ही सकती है एंड वो दोनों थोड़े थोड़े फ्रेंड्स तो बन गए हैं, तो उसका उसके बगल में बैठना थोड़ी ना गलत रहेगा। इसके बाद मिस्टर शू खिसक जाते हैं, उसे उसी बेंच पर जगह दे देते हैं। इसके बाद मिस्टर शू को काफ़ी गौर से देखने लगती है कि अगर ये ये हुए तो ये कितनी अच्छी बात है ना। इसके बाद वो काफ़ी टाइम तक वेट करती है, बट बैठे बैठे उसे ठंड लगने लगती है, साथ में भूख भी लगती है और वो कहती है कि मिस्टर सू आपको कुछ खाना नहीं है, मतलब आप भूखे नहीं हैं, लेकिन मुझे तो बहुत ज़्यादा भूख लग रही है। इसके बाद मिस्टर सू से कहते हैं अगर तुम्हें भूख लग रही है तो तुम यहाँ से जा सकती हो, कोई परमानेंट नहीं है कि तुम्हें यहाँ पे बैठना ही है, तुम यहाँ पर अपनी खुशी से बैठी हुई हो। यहाँ पर मिस्टर सू से पूछ ही लेती है कि आप क्या ये है, तभी यहाँ पर मिस्टर शू को झटका तो लगता है, पर वो मना करता है और कहता है कि वो एजेंट कैसे हो सकता है। तो वो कहती है कि उसे ऐसा लगा अभी अभी जो एजेंट का नया सॉन्ग रिलीज़ हुआ है उसकी ट्यूनिंग बस उसी पे बेस्ड है जो कि आप उस दिन बजा रहे थे पियानो क्लब में बैठकर। तो वो कहता है कि वो बस एक कोइंसिडेंस हो सकता है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। तभी इतने में ही यहाँ पर श्यान आ जाती है और इसके बाद वो वो यान और मिस्टर सू को देख लेती है। तभी यहाँ पर वो यान मिस्टर सू से चिपक जाती है और कहती है कि ये मेरे बॉयफ्रेंड है, हम दोनों डेट पर आए हैं। तभी श्यान कहती है कि रियली? इसके बाद जब वो मिस्टर सू का हाथ पकड़ती है तो मिस्टर सू उसका हाथ हटा देते हैं और वो कहते हैं कि दैट्स नॉनसेंस, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसके बाद वहाँ से जाने लगते हैं। तभी यहाँ पर वो यान कहती है कि वो थोड़ा अनॉय है बट अभी मैं उसे बना लूँगी, मैं अभी जा रही हूँ, मेरा बॉयफ्रेंड है, सच में मैं सच बोल रही हूँ। इसके बाद श्यान को पता चल तो जाता है कि उसका कोई बॉयफ्रेंड नहीं है, क्योंकि कोई बॉयफ्रेंड थोड़ी ऐसा करेगा। इसके बाद वो कहती है कि ये कभी नहीं बदलेगी। इसके बाद वो यान मिस्टर सू का पीछा करती है और कहती है कि आपको जल्दी चलना होगा एंड उससे बोलना होगा कि आप मेरे बॉयफ्रेंड हैं एंड आपने मुझे उसके सामने बेइज्जत कैसे किया। तो मिस्टर सू कहते हैं कि झूठ बोलना भी अच्छी बात नहीं होती। तो वुयान का दिमाग कुछ ज़्यादा ही एक्स्ट्रा चलता है। वो यहाँ पर रोने की एक्टिंग करने लगती है और बहुत ज़ोर ज़ोर से चीख चीख कर कहने लगती है कि तुमने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, मैं तुम्हारी वाइफ हूँ। एंड वो ऐसा प्रिटेंड करती है कि उसकी वाइफ है और रोना उसका बीच सड़क पे स्टार्ट हो जाता है और कहती है कि उसे भूख लग रही है एंड तुम्हें ये भी नहीं लगता कि तुम्हारी वाइफ को भूख लग रही है तो तुम उसे खाने के लिए ले जाओ एंड तुम मुझे ऐसा अनॉय कैसे कर सकते हो, मेरे साथ ऐसा मत करो प्लीज़। और ये सब तमाशा देखकर तो भीड़ जमा हो गई, आस पास पब्लिक जमा हो जाती है और वो साथ में गॉसिप्स करने लगते हैं कि ये कितना बुरा हस्बैंड है, अपनी वाइफ की केयर तक नहीं कर पाता। इसके बाद मिस्टर शू कहते हैं कि ये सच में काफ़ी ज़्यादा अनोइंग है एंड चलो तुम्हें जहाँ चलना है मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूँ, बट प्लीज़ अब ये सब बंद करो। इसके बाद उसे उसे होटल ले जाती है। यहाँ पर मिस्टर सू कहते हैं कि तुमने वहाँ पे रोना स्टार्ट क्यों कर दिया था? तभी वो कहती है कि नहीं, वो तो एक्टिंग कर रही थी। तभी वो कहता है कि नहीं, तुम सच में रोने लगी थी। इसके बाद वो अपनी सारी स्टोरी बताती है कि कैसे वो और उसकी बेस्ट फ्रेंड एंड वे हाउ बचपन से दोस्त रहे हैं एंड इसके बाद वो हाई स्कूल में भी दोस्त रहे थे, लेकिन जब बाद में उसकी बेस्ट फ्रेंड आ गई तो वे हाउ उसे पता नहीं पसंद करने लगा या नहीं करने लगा, लेकिन पहले उसका बॉयफ्रेंड था। इसके बाद उसने एक दिन उसे किस करते हुए देख लिया और आफ्टर दैट उनकी दोस्ती टूट गई। ना वो वे हाउ से ज़्यादा बात कर पाती है ना ही अपनी बेस्ट फ्रेंड से, मतलब सब कुछ मेस्ड अप हो गया है उनकी लाइफ में। तभी वो ये बताते बताते भी रोने लगती है। इसके बाद यहाँ पर वो उसे है अपनी हैंडकरचीफ देने के लिए होता है, बट वो रुक जाता है। पर जब वो यान का रोना बंद नहीं होता तो उसे अपनी हैंडकरचीफ दे देता है और कहती है कि ये कितना ज़्यादा एक्सपेंसिव है। मतलब रोते हुए भी बंदी को ये याद आ रहा था कि ये एक्सपेंसिव है। वो कहती है कि कोई बात नहीं, अब हम यहाँ से चलते हैं। बाद वो यान क्या वही के लिए कुछ स्नैक्स लाई थी। तभी यहाँ पर मिस्टर सू आते हैं उसे इस बात के लिए मना करते हैं। तभी यहाँ पर वो यान कहती है कि वो बस उसे थोड़ा स्पेशल फील करवाना चाहती थी, इससे ज़्यादा कोई बात नहीं है। इसके बाद यहाँ पर मिस्टर शू से कहते हैं कि इतना ज़्यादा अटैच मत करो कि उसे बाद में तुम्हारी कमी खलने लगे, क्योंकि तुम पूरी ज़िंदगी तो उसके साथ नहीं रह सकती।
वो अनाथ है एंड तुम उसे इतना ज़्यादा स्पेशल फील करवाओ ये तो बाद में उसका बुरा फील करना तो बनता ही है, सब कुछ समझती है। तभी यहाँ पर मिस्टर सू से कहते हैं कि तुम्हें कुछ भी नहीं पता बिकॉज़ बचपन से अनाथ हूँ, मैं इन सारी बात को समझ सकता हूँ। एंड ये कहते कहते उसका मुंह बंद हो जाता है। तभी वो यान कुछ और भी नहीं कह पाती। तो शू को देखते हैं जो कि रात में सोते हुए तो एक सपना देख रहे थे। तो शू देखते हैं कि जब वो छोटे थे तो उनकी मॉम उन्हें अक्सर छोड़कर चली जाती थी काम की वजह से। जब उनका बर्थडे था तो उसकी मॉम उसे कैंडी गिफ्ट करती हैं जो कि उसकी फेवरेट थी। इसके बाद वो कहती हैं कि कि शू मैं वापस आ जाऊंगी, बस कुछ फैमिली प्रॉब्लम एंड कुछ बिजनेस की वजह से मुझे वापस जाना पड़ रहा है, लेकिन देखना मैं कुछ दिनों बाद तुम्हें फिर से विजिट करूँगी। तो वो कहता है कि ओके मॉम। इसके बाद यहाँ पर उसकी मॉम जाने लगती है, वो उसे ही देख रही थी। बीच सड़क पे जाते ही उनका एक्सीडेंट हो जाता है। एक्सीडेंट की आवाज़ सुनकर वो बहुत ही ज़्यादा डर जाता है। इसके बाद यहाँ पर एक सेक्रेटरी उसे उठाकर ले जाती है। इसके बाद मिस्टर सू की आंख खुलती है। तभी वो सपना देखकर काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और उसका रात में पियानो बजाना स्टार्ट हो जाता है। दरअसल उसकी मॉम हमेशा से चाहती थी कि वो पियानो बजाना सीख जाए, इन एक दिन एक अच्छा सॉन्ग राइटर बने। अगले दिन हम वो यान मिस्टर शू को देखते हैं। यहाँ पर मिस्टर शू बैठे हुए थे, तभी उनके स्टाफ में से एक टीचर वहाँ पे ऑरेंज लेकर आते हैं। तभी वो यान उनमें से एक ऑरेंज निकालती है एंड उस पर मिस्टर शू का फेशियल एक्सप्रेशन बना देती है, मतलब एकदम बिल्कुल इरिटेटिंग टाइप, जो हमेशा से सेट बना के अपना मुंह रहता है, उसका मुंह हमेशा से ऐसा ही लगता है। इसके बाद वो ऑरेंज उसे देती है कि आप इसे खा लेना, ऑरेंज अच्छे होते हैं। इसके बाद वो यहाँ से चली जाती है। जब मिस्टर शू वापस अपने टेबल पे आते हैं तो वो कहते हैं कि ऑरेंज यहाँ पर किसने रखा। तभी उनके स्टाफ में से एक मेंबर बताता है कि दरअसल वो यहाँ यहाँ पर ये रख कर गई है और इस पर जो फेशियल एक्सप्रेशन बना है वो बिल्कुल आपके जैसा है, मतलब थोड़ा सा फनी है। ये सब सुनकर थोड़े से खुश हो जाते हैं और वो कहते हैं कि सच में। वो यान वापस आती है और कहती है कि मिस्टर सू कहाँ पर गए। वो बताते हैं कि मिस्टर सू तो अभी अभी निकल गए, लेकिन वो यान ये देखती है कि अभी बारिश हो रही है तो अम्ब्रेला लेकर मिस्टर शू के पीछे भागती है और देखती है कि वो बरसात में खड़े हुए हैं क्योंकि अभी तक उनकी सिक्योरिटी आई ही नहीं। इसके बाद अम्ब्रेला लेकर उनके पास पहुंचती है। तभी यहाँ पर मिस्टर शू कहते हैं कि तुम्हें आने की ज़रूरत नहीं थी। तभी कहती है कि कोई बात नहीं, आप बारिश में भीगें, इससे अच्छा मैं ही आ जाऊँ, एंड वैसे भी मैं भी यहाँ से जा ही रही थी एंड मुझे भी इसी रास्ते से निकलना था, तो सोचा मैं आपके पास थोड़ी देर खड़ी हो जाऊँ क्योंकि बारिश बहुत हो रही है एंड मैं इतनी बारिश में जाऊँगी तो मैं भी तो बीमार पड़ सकती हूँ ना। जब शाम को मिस्टर शू अपनी डाइनिंग टेबल पे आते हैं तो देखते हैं कि वो ऑरेंज दरअसल उनकी टेबल पे है नहीं। अपनी सेक्रेटरी से पूछने पर उन्हें पता चलता है कि दरअसल वो तो उसे खा गई। इसके बाद मिस्टर शू कहते हैं कि तुमने बिना परमिशन के तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई उसे उठाने की। तभी वो कहती है कि एक ऑरेंज ही तो था, उसमें परमिशन की ज़रूरत क्या थी, एंड मुझे लगा कि आपको ज़रूरत नहीं है इसलिए मैं उसे मैंने उसे खा लिया, दैट्स सिंपल. तो वो कहता है कि अगली बार से मैं कोई चीज़ रखूं और वो मेरी कुछ ज़्यादा ही फेवरेट लगे तो उसे उठाने से पहले एक बार पूछ लिया करो। तो वो कहती है कि ओके।
पर उसे गुस्सा भी बहुत आता है कि उसने इतने प्यार से रखा हुआ था एंड वो ये खा गई। स्कूल में म्यूज़िक प्रोग्राम होने वाला था और मिस्टर सू को इसकी सारी ज़िम्मेदारी दी हुई थी। इसके बाद वो प्रोग्राम के लिए तैयारी करते हैं और साथ साथ में वो यान को भी उनके साथ परफॉर्म करना था। इसके बाद वो वो यान को परफॉर्मेंस के दिन पियानो बजाना सिखाते हैं और कहते हैं कि तुम्हें मेरे साथ रिपीट करना होगा, पर वो यान को तो घंटा भी नहीं आता पियानो में, तो क्या बजाती। इसके बाद मिस्टर सू उसे काफ़ी पेशेंटली सिखाने लगते हैं, पर वो यान हर बार मेस्टअप कर देती है और वो कहते हैं कि तुम्हें एक बार प्रैक्टिस करके तो आना चाहिए था, तुम अभी मेस्टअप कर रही हो। तो कहती है कि I am sorry, मुझे थोड़ी पता था कि मुझे सच में प्ले करना पड़ेगा। इसके बाद वो मिस्टर सू के साथ यहाँ से जाने लगती है। उनसे बात करते करते वो उनसे फिर कहती है कि आप येजिन हैं क्या? भी यहाँ पर मिस्टर सू कहते हैं कि दैट्स नॉनसेंस, येजिन नहीं है। इसके बाद वो पियानो से टकराने वाली होती है तो यहाँ पर मिस्टर सू उसे पकड़ लेते हैं और कहते हैं कि ध्यान से, पियानो बहुत ही ज़्यादा महँगा है एंड वो काफ़ी प्रीशियस भी है। तभी वो कहती है कि मेरी नहीं पड़ी है, इन्हें बस पियानो की पड़ी है। इसके बाद जब मिस्टर शू वहाँ से चले जाते हैं तो कहती है कि it's a wastage of beauty, क्योंकि ये इतने ज़्यादा हैंडसम हैं बट किसी को भी भाव नहीं देते, तो इनकी ब्यूटी का तो वेस्टेज ही हुआ ना, क्योंकि कोई लड़की तो ये पटाएँगे नहीं एंड अगर पटाएँगे नहीं तो उनका इतना ज़्यादा हैंडसम होने का क्या मतलब। रात में वो यहाँ से रहा नहीं जाता। इसके बाद वो मिस्टर शू को फ़ोन करती है और कहती है कि उसे सब कुछ पता है कि आप ही एजिन हो ना। तभी यहाँ पर मिस्टर सू इस बार मना नहीं करते और वो कहते हैं कि हाँ वही है। इसके बाद यहाँ पर वुयान कहती है कि देखना वो उनका सीक्रेट सिर्फ अपने तक रखेगी, वो हमेशा से ही चाहती थी कि वो येजिन से मिले, पर उसे उनसे मिलकर ऐसा लगा कि वो सच में येजिन से मिल रही है। पहले ही शक था बट अब उसे एकदम श्योर हो गया है कि वही मिस्टर येजिन है, इसलिए उसने उनसे इतनी बार पूछा। तभी यहाँ पर वो कहती है कि वो पक्का किसी को भी नहीं बताएगी एंड उनका सीक्रेट हमेशा सीक्रेट ही रहेगा। इसके बाद वो यहाँ पर फ़ोन रख देती है। तभी यहाँ पर मिस्टर सू उसे थैंक यू बोलते हैं कि उसका सीक्रेट उस तक रखने के लिए। तो युवान से बात करने के बाद उनके चेहरे पर अलग सी खुशी छा जाती है। मिस्टर सू की सेक्रेटरी बोलती है कि किसका फ़ोन था, क्या उस लड़की को पता चल गया? सू कहते हैं कि नहीं, किसी ऐसे इंसान को पता चला ही नहीं है जो जिस पर वो ट्रस्ट ना कर सके। मतलब मिस्टर सू भी धीरे धीरे हमारी वुयान को पसंद करने ही लगे हैं। अगले दिन शाओई का बर्थडे होता है तो उसके बर्थडे के दिन वो यान और मिस्टर शू दोनों ही केक लेकर पहुंचते हैं। यहाँ पर जब केक कट करने के बाद खाने की बारी आती है तो मिस्टर शू दरअसल स्वीट खाते नहीं है, पर शाओई के लिए वो उस दिन स्वीट भी खा लेते हैं। तभी शाओई कहती है कि मिस्टर सू आप तो स्वीट खाते नहीं हैं। तभी वो कहते हैं कि कोई बात नहीं, कभी-कभी थोड़ा सा खाना तो बनता ही है। अब मिस्टर सू एंड वो यान एक साथ थे तो उसे तभी विहा को कॉल आता है और वो विहा से मिलने के लिए जाती है। यहाँ पर वो साथ में मिस्टर सू को भी ले जाती है। तभी मिस्टर सू उसके साथ जाने के लिए फाइनली मान ही जाते हैं। यहाँ पर जब विवाह होता है तो ये सारी बात बताता है कि कैसे श्यान ने बैंड को एग्जिट कर दिया एंड अब वो उस रेस्टोरेंट में से भी रिज़ाइन कर चुकी है जिसमें वो काम करती थी। पता नहीं उसका क्या हाल है एंड वो क्या सोच रही है। तब यहाँ पर विहा को बताती है कि तुम्हें अपनी फीलिंग्स के बारे में समझना चाहिए, तुम पहले उसे भी पसंद करते थे बट तुम, लेकिन उसे अब पता चलता है कि कभी उसने विहा को ऐसे पसंद किया ही नहीं है।
दरअसल वो उनका सिर्फ वन साइडेड थोड़ा सा अट्रैक्शन था और ज़्यादा कुछ भी नहीं, पर वो चाहती है कि अगर वो सच में शियान को पसंद करता है तो उसे दूर ना जाने दे, क्योंकि उसे लगता है कि शायद उन दोनों की जोड़ी थोड़ी जमेगी। तो वो कहता है कि हाँ, बट वो नहीं चाहता कि वो उसका दिल भी ऐसे तोड़ दे, वो उस बात के लिए पूरा श्योर होना चाहता है। यहाँ पर मिस्टर सू भी इन सब की बातें सुन रहे थे, पर उन्हें कुछ खास इंटरेस्ट तो आ नहीं रहा था। लेकिन जब यहाँ पर वो यहाँ लेमन जूस मंगाती है, मिस्टर शू भी लेमन जूस ऑर्डर कर देते हैं। तभी वो कहती है कि आपको लेमन जूस अच्छा लगता है? तभी वो कहते हैं कि हाँ, क्यों नहीं। इसके बाद अगले दिन जब मिस्टर शू अपने ऑफिस में बैठे होते हैं तो यहाँ पर वो यहाँ आकर उनके पास फिर से एक लेमन जूस का पूरा बड़ा सा ग्लास रख देती है, कहती है कि आपको ये अच्छा लगता है ना, तो प्लीज़ ट्राई इट। तो वो कहता है कि उसने बस एक बार पीने की कोशिश की थी बट उसे अच्छा नहीं लगा, अब ये उसे दोबारा दोबारा पिलाएगी क्या। एंड इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पे ख़त्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care guys.